हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी लोगों का photoshop की पहली क्लास में। दोस्तों आज से हम लोग जो है photoshop 7.0 को बिल्कुल शुरू से सीखना स्टार्ट कर रहे हैं और ये जो है photoshop 7.0 का पहला पार्ट है। इसी तरीके से दूसरा पार्ट आएगा, तीसरा पार्ट आएगा, यानी कि जब तक हम लोग जो है photoshop को पूरा कंप्लीट सीख नहीं लेंगे, जितने भी पार्ट बनेंगे आपको पार्ट बाय पार्ट इसी चैनल पर जो है वीडियो मिलने वाले हैं। photoshop का कंप्लीट फुल कोर्स जो है मैं आपको इस चैनल पर सिखाने वाला हूं। अगर आपको photoshop बिल्कुल भी नहीं आता है, आपको photoshop के बारे में कुछ भी जानकारी नहीं है, तो ये जो सीरीज आने वाली है photoshop 7.0 की पार्ट बाय पार्ट करके, आप इस सीरीज के साथ जुड़ जाइए। जुड़ने के लिए बस आपको एक छोटा सा काम करना है कि इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है। सब्सक्राइब करने से ये फ़ायदा होगा कि जैसे ही photoshop का अगला वीडियो हम अपने चैनल पर अपलोड करेंगे तो वो आपको सबसे पहले मिल जाएगा। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। photoshop को मैं आपको बिल्कुल शुरू से जो है पूरा कंप्लीट सिखाने वाला हूं। आप में से काफ़ी सारे लोग जो है डेली कमेंट करते हैं कि सर photoshop 7.0 को बिल्कुल शुरू से जो है पार्ट बाय पार्ट करके सिखाया जाए। तो आप सभी की रिक्वेस्ट पे मैं आज से जो है photoshop 7.0 को बिल्कुल शुरू से सिखाना स्टार्ट कर रहा हूँ। आप एक छोटा सा काम कर दीजिए कि इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ व्हाट्सएप पर भी शेयर कर दीजिएगा, ताकि जो भी लोग photoshop 7.0 को बिल्कुल शुरू से सीखना चाहते हैं वो लोग भी जो है इस सीरीज के साथ जुड़ सकें। और इस वीडियो को आप एक लाइक कर दीजिएगा और चैनल पे अगर नए हो, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो तो बहुत बड़ी गलती कर रहे हो यार। सब्सक्राइब करो, सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री होता है, तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। photoshop सीखने से पहले हम लोग ये जानते हैं कि photoshop क्या है। आप सभी की जानकारी के लिए बता दें कि photoshop एक photo editing और ग्राफिक्स डिजाइनिंग सॉफ्टवेयर है। photoshop का इस्तेमाल करके आप photo editing कर सकते हैं, कोई भी ग्राफिक्स डिजाइनिंग कर सकते हैं, डिजिटल आर्ट बना सकते हैं, कोई भी बैनर बना सकते हैं। इसके अलावा photoshop के ज़रिए आप बिजनेस कार्ड बना सकते हैं, लेटर हेड बना सकते हैं, टेम्पलेट बना सकते हैं, पोस्टर बना सकते हैं। इसके अलावा और भी बहुत सारे काम होते हैं, जैसे कि टी शर्ट डिज़ाइन करना हो, कोई भी शर्ट का डिज़ाइन करना हो, शूट डिज़ाइन करना हो, कोई भी साड़ी का डिज़ाइन करना हो, यानी कि जितना भी डिज़ाइनिंग का काम होता है ना, वो photoshop में आप कर सकते हैं। एक तरीके से आप कह सकते हैं कि photoshop एक पावरफुल photo editing और ग्राफिक डिजाइनिंग सॉफ्टवेयर है। अब जानते हैं कि आखिर photoshop को बनाया किसने। तो आप सभी की जानकारी के लिए बता दें कि photoshop को उन्नीस सौ सत्तासी में दो भाइयों ने मिलकर बनाया था। एक का नाम था थॉमस नॉल और दूसरे का नाम था जॉन नॉल। इन दो भाइयों ने मिलकर जो है उन्नीस सौ सत्तासी में photoshop को बनाया था, जिसे उन्नीस सौ में एडोबी कंपनी ने खरीद लिया। पहले जो है photoshop का नाम केवल photoshop था, लेकिन जब 1988 में एडोबी कंपनी ने photoshop को खरीदा तो अब जो है photoshop adobe photoshop के नाम से आता है। ये दोनों भाई हैं जिन्हें आप देख सकते हो, इन्होंने ही जो है सबसे पहले photoshop को बनाया था। photoshop का default file extension dot PSD होता है। PSD का मतलब होता है photoshop डॉक्यूमेंट। 2003 तक photoshop के कुल सात वर्जन आ चुके थे, जिसमें से photoshop 7.0 सातवां वर्जन था और ये सबसे ज़्यादा इस्तेमाल होने वाला और लोकप्रिय वर्जन था। इसके बाद photoshop को photoshop क्रिएटिव क्लाउड के नाम से लॉन्च किया गया। अब आप देखते होंगे जो photoshop का लोगो है, जो नए photoshop के वर्जन आ रहे हैं, उनका जो लोगो है इस तरीके से है। इसे जो है photoshop एडोबी क्रिएटिव क्लाउड के नाम से जो है लॉन्च किया गया है। वर्तमान समय में photoshop के बहुत सारे वर्जन आ गए हैं। photoshop का 2022 वर्जन भी मार्केट में आ गया है। तो दोस्तों, जो भी हमने photoshop के बारे में आपको बताया है, ये सारी जानकारी अगर आपको पीडीएफ में चाहिए तो आपको टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लेना है। जितना भी photoshop का पीडीएफ मैं बनाऊंगा वो आपको बिल्कुल फ्री में टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा। और टेलीग्राम चैनल का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, या फिर जो है आप डायरेक्ट टेलीग्राम चैनल पर जा करके gulab guru सर्च करेंगे। तीस हज़ार से ज़्यादा सब्सक्राइबर हमारे टेलीग्राम चैनल पर है, तो आप टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिएगा। वहीं पर आपको सारे के सारे पीडीएफ जो है photoshop के मिलने वाले हैं। अब दोस्तों, हम लोग जानते हैं कि photoshop को अपने कंप्यूटर या फिर लैपटॉप के अंदर कैसे चालू किया जाता है, कैसे ओपन किया जाता है। photoshop को ओपन करने के कई सारे तरीके हैं, जिसमें से कुछ तरीके मैं आपको बता देता हूं। सबसे पहला तरीका यह है कि आप स्टार्ट बटन पे क्लिक करिए, ऑल ऐप्स पे क्लिक करिए, यहाँ पर आपको photoshop दिखाई देगा। आप इस पर डबल क्लिक करके photoshop को ओपन कर सकते हैं। इसके बाद photoshop ओपन हो जाएगा। दूसरा तरीका यह है कि आप अपने डेस्कटॉप पर ही photoshop को रख सकते हैं, जिसके लिए आप स्टार्ट बटन पे क्लिक करिए, ऑल ऐप्स पे क्लिक करिए, photoshop की एप्लीकेशन ढूंढिए। इसके बाद इसे माउस का लेफ्ट बटन दबा करके इस तरीके से ड्रैग करके खींचेंगे, डेस्कटॉप पे लाने के बाद इस तरीके से छोड़ देंगे तो आपके डेस्कटॉप पर जो है photoshop इस तरीके से आ जाएगा। अब आप इस पर डबल क्लिक करके ही photoshop को ओपन कर सकते हैं और इस्तेमाल कर सकते हैं। ये जो photoshop आपने यहाँ पर रखा है ये हमेशा जो है आपके डेस्कटॉप पे रहेगा जब तक आप इसे डिलीट नहीं कर देते हैं। तीसरा तरीका ये है कि आप स्टार्ट बटन पर क्लिक करिए, डायरेक्ट ये जो सर्च बार दिखाई दे रहा है इस पर आप क्लिक करिए और यहाँ पर आपको लिखना है photoshop. जैसे ही आप photoshop लिखना शुरू करेंगे यहाँ पर आ जाएगा। आप इस पर क्लिक करके भी photoshop को ओपन कर सकते हैं। अगला तरीका यह है कि आप जो है photoshop को यहाँ पर टास्क बार पे पिन करके रख सकते हैं, जिसके लिए आप स्टार्ट बटन पे क्लिक करेंगे, ऑल ऐप्स पे क्लिक करेंगे, photoshop को ढूंढेंगे, इस पर राइट क्लिक करेंगे, माउस का राइट क्लिक, यहाँ पर मोर पे क्लिक करेंगे, पिन टू टास्क बार का ऑप्शन मिलेगा, आप इस पर क्लिक कर देंगे तो अब जो है photoshop आपके टास्क बार पे यहाँ पर आ जाएगा। आप चाहो तो इसे इस साइड भी इस तरीके से खिसका करके रख सकते हो। माउस का लेफ्ट बटन दबा करके इस तरीके से आप जिधर चाहो उधर खिसका करके रख लीजिए।
जब भी ज़रूरत पड़े photoshop को ओपन करने की, आप इस पर जो है एक बार क्लिक कर दीजिएगा, photoshop ओपन हो जाएगा। और इस्तेमाल करने के बाद अब जो है अगर आप इसे कट भी कर देते हैं तो भी ये आपके टास्क बार पे हमेशा रहेगा। जब भी ज़रूरत पड़ेगी आप जो है photoshop को यहाँ से इस्तेमाल कर सकते हैं। एक और तरीका ये है कि आप स्टार्ट बटन पे क्लिक करके ये जो पिन किए गए प्रोग्राम है यहाँ पर भी जो है photoshop को बाहर ही रख सकते हैं, जिसके लिए आपको ऑल ऐप्स पे क्लिक करना है, photoshop पे राइट क्लिक करना है, पिन टू स्टार्ट पे क्लिक कर देना है। ऐसा करते ही आपका जो photoshop है वो यहाँ पर जो है पिन हो जाएगा। ऊपर की साइड में ही आप यहाँ से भी क्लिक करके photoshop को ओपन कर सकते हैं। एक और तरीका है जिसका इस्तेमाल करके आप photoshop को ओपन कर सकते हैं, जो कि एक शॉर्टकट है। अगर आप शॉर्टकट से photoshop को ओपन करना चाहते हैं तो विंडोज के साथ आर बटन को दबाना है आपको, और ये जो रन कमांड खुलती है इसके अंदर आपको लिखना है photoshop. जो स्पेलिंग मैंने लिखी है सेम यही स्पेलिंग आपको लिखनी है। ध्यान रहे कि स्पेलिंग मिस्टेक नहीं होनी चाहिए। इसके बाद आपको ओके पर क्लिक कर देना है, या फिर कीबोर्ड से आप एंटर बटन भी दबा दोगे तो भी जो है photoshop आपके कंप्यूटर या फिर लैपटॉप में ओपन हो जाएगा। जितने भी तरीके मैंने आपको photoshop को ओपन करने के बताए हैं उनमें से आप किसी भी एक तरीके से photoshop को ओपन कर लीजिए। जब आप पहली बार photoshop को ओपन करेंगे तो आपका जो photoshop है वो कुछ इस तरीके से दिखाई देता है। अब हमने photoshop को ओपन करना सीख लिया। अब हम जो है photoshop की विंडो का कंप्लीट परिचय जानेंगे, जिसमें हम लोग जानेंगे photoshop में जितने भी ऑप्शन मिलते हैं उनको किस नाम से जाना जाता है और कौन सा ऑप्शन कहाँ पर मिलता है। तो देखिए, जब आप photoshop को ओपन करेंगे तो ये जो पूरी की पूरी विंडो आपको दिखाई दे रही है, इसमें जो सबसे ऊपर वाली पट्टी आपको दिखाई दे रही है जिसमें लेफ्ट साइड में adobe photoshop लिखा हुआ है और राइट साइड में मिनिमाइज, रिस्टोर और क्लोज के बटन है। इस पूरी की पूरी पट्टी को जो है टाइटल बार बोला जाता है। टाइटल बार में ही आपको मिनिमाइज का बटन मिलता है, जिस पर आप क्लिक करके photoshop की विंडो को मिनिमाइज करके टास्क बार पे रख सकते हो। बस आपको इस पर एक बार क्लिक करना होता है, आपकी जो photoshop की विंडो है वो टास्क बार पे मिनिमाइज होकर के आ जाती है और ज़रूरत पड़ने पर आप इस पर क्लिक करके इसे दोबारा से इस्तेमाल कर सकते हो। दूसरा जो बटन है वो है रिस्टोर और डाउन का बटन। आप इस पर क्लिक करके मैक्सिमाइज भी कर सकते हो और रिस्टोर भी कर सकते हो। जब आप इस पर क्लिक करोगे तो आपकी जो विंडो है कुछ इस तरीके से रिस्टोर यानी डाउन हो जाएगी और ज़रूरत पड़ने पर आप इसे यहाँ वहाँ ऊपर नीचे भी खिसका सकते हो। ये जो आपको टाइटल बार मैंने ऊपर बताया है, इसी पर आपको माउस का लेफ्ट बटन दबा करके क्लिक करना है। जिधर भी आप खिसकाना चाहो, ऊपर, बाएं, दाएं या फिर नीचे, आप आराम से जो है टाइटल बार की पट्टी पर क्लिक करके इसको खिसका सकते हो। इसके अलावा अगर आप इस विंडो को और छोटा करना चाहते हैं या फिर थोड़ा सा बड़ा करना चाहते हैं तो ये जो आपको बाहरी किनारा दिखाई दे रहा है ना, इस किनारे पर आपको माउस पॉइंटर को इस तरीके से लेके जाना है। माउस पॉइंटर को कुछ इस तरीके से बनाना है, जैसा कि आप देख सकते हैं। इस तरीके से बनाने के बाद माउस का लेफ्ट बटन दबा करके इस तरीके से खींचेंगे तो ये छोटा हो जाएगा। जितना मर्जी चाहो आप छोटा बड़ा इस तरीके से कर सकते हो। इसी तरीके से लेफ्ट साइड से भी कर सकते हो और नीचे से भी कर सकते हो और राइट साइड से भी कर सकते हो। तो इस तरीके से आप इस विंडो को छोटा बड़ा कर सकते हो। और एकदम से अगर आपको इस विंडो को बड़ा करना है तो आप इस पर क्लिक कर दीजिएगा, पूरी की पूरी विंडो जो है बड़ी हो जाएगी। इसके अलावा जो इसके अंदर एक बटन मिलता है वो है क्लोज का बटन। आप इस पर क्लिक करके अगर आप photoshop में काम कर चुके हैं और photoshop को बंद करना चाहते हैं तो आप इस पर क्लिक करेंगे, photoshop बंद हो जाएगा। दोबारा से चालू करने के लिए जितने भी मैंने आपको तरीके बताए हैं उसमें से आप किसी भी एक तरीके से photoshop को ओपन कर सकते हैं। अब हमने जो है टाइटल बार को समझ लिया है। टाइटल बार के ठीक नीचे वाली जो पट्टी दिखाई दे रही है जिसमें हेल्प, विंडोज, व्यू, फिल्टर ये सारे लिखे हुए आपको ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं, इसे जो है मेनू बार बोला जाता है। जैसे कि फाइल मेनू हुआ, edit, image, layer, select, filter, view, window, help, ये सारे के सारे जो है मेनू बार हैं। और आप देखोगे कि हर एक मेनू बार पे क्लिक करने पे अलग-अलग ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं। जिस भी मेनू पर आप क्लिक करोगे उसमें अलग-अलग ऑप्शन आपको मिलते हैं। ये जो ऑप्शन है आपको किस तरीके से इस्तेमाल करने हैं इसकी जानकारी हम लोग आगे आने वाले वीडियोज में सीखने वाले हैं। फिलहाल आपको सिर्फ इतना समझना है कि टाइटल बार के ठीक नीचे जो है मेनू बार पाया जाता है, जैसा कि आप देख सकते हैं, और मेनू बार के ठीक नीचे जो है प्रॉपर्टी बार पाया जाता है। और ये जो प्रॉपर्टी बार होता है ये टूल सेलेक्ट करने पे बदलता है और ये टूल का ही प्रॉपर्टी बार होता है। जैसे कि अभी ये वाला टूल सेलेक्ट है तो यहाँ पर इस तरीके से प्रॉपर्टी बार दिखाई दे रहा है। अगर ये वाला टूल सेलेक्ट करेंगे तो प्रॉपर्टी बार बदल जाएगा, ये वाला सेलेक्ट करेंगे तो ये वाला तो अलग, ये वाला तो अलग और ये वाला सेलेक्ट करेंगे तो अलग। यानी कि अलग-अलग टूल सेलेक्ट करने पे अलग-अलग प्रॉपर्टी बार जो है चेंज होते रहते हैं। जब हम इन टूल के बारे में पूरा डिटेल में पढ़ेंगे तो जिस भी टूल को सेलेक्ट करने पे प्रॉपर्टी बार दिखाई दे रहा है उस प्रॉपर्टी बार में जितने भी ऑप्शन हैं उनके बारे में भी हम लोग पढ़ते हुए आगे बढ़ेंगे। फिलहाल आपको इतना समझना है कि सबसे ऊपर टाइटल बार, उसके बाद मेनू बार, उसके बाद प्रॉपर्टी बार आपको मिलता है और उसके नीचे जो है आपको ये जो आपको पैलेट दिखाई दे रहा है इसको टूल बार बोला जाता है। इसको क्या बोलते हैं? टूल बार बोलते हैं। और इन्हीं टूल का इस्तेमाल करके आप photoshop में एक से बढ़कर एक फोटो को एडिट कर सकते हो, एक से बढ़कर एक ग्राफिक्स जो है डिजाइन कर सकते हो। ये टूल बार बहुत ही पावरफुल है और बहुत ही काम के हैं। तो बस आपको इतना समझना है कि ये जो आपको दिखाई दे रहा है इसे टूल बार बोला जाता है। इसके बाद जो है दाहिने तरफ आपको ये जो दिखाई दे रहे हैं ये सारे के सारे ऑप्शन, इसको पैलेट बोला जाता है। अपनी इच्छा के अनुसार आप इस पैलेट को यहाँ से हटा सकते हो और इन्हें ला भी सकते हो। हटाने के लिए बस आप इस पर क्लिक करेंगे, जैसे कि आप इसे हटाना चाहते हैं तो क्रॉस पे क्लिक करेंगे हट जाएगा, इस पे क्लिक करेंगे ये भी हट जाएगा और इस पे क्लिक करेंगे ये भी हट जाएगा। दोबारा से लाने के लिए ये जो विंडोज लिखा हुआ है आपको इस पर एक बार क्लिक करना है। जो भी लाना चाहते हैं आप, जैसे कलर लाना चाहते हैं तो कलर पे क्लिक करिए, कलर वाला पैलेट आ जाएगा। इसी तरीके से अगर आपको हिस्ट्री का पैलेट लाना है तो हिस्ट्री पे क्लिक करिए, हिस्ट्री वाला पैलेट आ जाएगा। इसी तरीके से अगर आपको लेयर वाला पैलेट लाना है तो लेयर पे क्लिक करिए, लेयर वाला पैलेट दोबारा से आ जाएगा।
इस विंडो के सबसे नीचे जो है आपको एक पट्टी दिखाई देती है, इसको जो है स्टेटस बार बोला जाता है, जिसमें हमारे द्वारा किए गए काम की स्थिति को यहाँ पर दिखाया जाता है। तो सबसे निचली वाली पट्टी को क्या बोला जाता है, स्टेटस बार बोला जाता है। फिर से मैं आपको सारी चीज़ें रिपीट करा देता हूँ। सबसे ऊपर जो है आपको टाइटल बार मिलता है, फिर मेनू बार मिलता है, फिर प्रॉपर्टी बार मिलता है। इसके बाद इसको जो है टूल बार बोला जाता है। इधर जो है मिनिमाइज, मैक्सिमाइज और क्लोज के बटन मिलते हैं और ये सारे के सारे पैलेट हैं। और नीचे की साइड में जो है आपको स्टेटस बार मिलता है। तो इस वीडियो के अंदर हमने जाना photoshop क्या है, photoshop का इतिहास भी मैंने आपको बताया, photoshop को कैसे चालू करते हैं और photoshop की जो विंडो है उसका कंप्लीट परिचय मैंने आपको बता दिया है। इस वीडियो के अंदर बस इतनी ही जानकारी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया, हमारे द्वारा दी गई जानकारी अगर आपको अच्छी लगी तो ये वीडियो आप ज़रूर लाइक करिए, साथ में अपने दोस्तों के साथ भी इस वीडियो को व्हाट्सएप पर शेयर कर दीजिएगा ताकि उन लोगों का भी फायदा हो सके। चैनल पे अगर नए हो, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो तो बहुत बड़ी गलती कर रहे हो यार, सब्सक्राइब करो। सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री होता है और जब आप सब्सक्राइब कर लोगे तो आप हमारी नई नई वीडियोस को देख पाओगे। मिलेंगे फिर एक नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।